नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GK FLASHON. CTET December 2024 की जो अब एग्जाम डेट है अब वो चेंज हो चुकी है 15 दिसंबर 2024। तो इस एग्ज़ाम को लेकर काफ़ी मिथ्या फैली हुई है, काफ़ी इसके लिए इल्यूशन भ्रम फैला हुआ है कि ये काफ़ी कठिन एग्ज़ाम है, इसको पास करना बहुत मुश्किल है और काफ़ी बच्चे इसकी तैयारी करते भी हैं फिर भी पास नहीं होता। काफ़ी बच्चे पहली बार देने आते हैं लेकिन उनको बहुत सारे ऐसे लोग मिल जाते हैं जो उनको डराते हैं, उनके मन में बेकार का भय फैलाते हैं कि सीटेट जैसे कितना कठिन एग्ज़ाम है। तो आज इन्हीं सब बातों पर हम बात करेंगे और मेरे तीन तीन बार का जो अभी तक अनुभव है वो आज सिर्फ और सिर्फ आपके लिए रह गया है, क्योंकि सीटेट तो पहली बार में ही पास हो जाता है, फिर उसके बाद के जो दो अनुभव हैं वो मैंने सिर्फ इसीलिए लिए थे कि सीटेट क्या वास्तव में कठिन है या सरल है। जो लास्ट में पता पड़ा है उससे यही बात पता होती है, यही बात कंफर्म होती है कि सीटेट सबसे सरल एग्जाम है आपका। तो ये बात तो लिख कर ले लीजिए, सीटेट सबसे सरल एग्जाम है। अब वो कैसे है क्या है, आज उस पूरी प्रक्रिया पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहली बात, CTET PASS होता कैसे है, इसको सिर्फ पास करने के लिए क्या ज़रूरी है। CTET PASS करने के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो सबको पता है, नब्बे नंबर चाहिए डेढ़ सौ में से, चाहे वो ओबीसी हो, जनरल हो, एससी हो, कोई भी कैटेगरी के बच्चे हों, अगर आपके नब्बे नंबर हैं तो किसी भी स्टेट में आप पास माने जाएंगे। और बयासी नंबर पर आप सिर्फ और सिर्फ अपने स्टेट में पास माने जाएंगे। अगर कोई कैटेगरी वाला स्टूडेंट है जैसे कि ओबीसी या फिर एससी या एसटी, तो ये तो सबको पता है CTET PASS इतने नंबर पे होता है, लेकिन ये किसी को नहीं पता कि कैसे होता है। अब आपको जो मेरे तीन बार के अनुभव हैं उनके जरिए से मैं बताना चाहूँगा कि CTET PASS कैसे होता है। फिर उसके बाद हम बात करेंगे क्या करना सबसे ज़रूरी है। ये कुछ पॉइंट है, मैं आपको पहले इनके बारे में बता दूं किन किन पॉइंटों पर हम बात करने वाले हैं आज डिटेल में। क्या करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो सीटेट को पास करने से ही संबंधित बात है कि क्या करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत से लोग कहते हैं कि सॉल्व पेपर पढ़िए, बहुत से कहते हैं एनसीईआरटी बुक्स पढ़िए, और बहुत से कहते हैं कहीं ना कहीं से एक किसी एक जगह से आप बैच लीजिए और कंप्लीट पढ़िए। और तारीफ़ की बात तो मैंने अभी हाल ही में सुना है एक टीचर के मुंह से, वो कह रहे थे कि आप अगर मुझसे पढ़ने आते हैं, मेरा बैच लेते हैं, तो आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। सीटेट जैसा एग्ज़ाम है, आपको किसी और की बातों में आने की ज़रूरत नहीं है, सीटेट इतना सरल नहीं है, सीटेट बहुत कठिन एग्ज़ाम है। तो घुमा फिरा कर बात वहीं पहुंच रही थी कि अगर आप उनसे पढ़ेंगे तभी आपका CTET PASS होगा। और आपको मैं अपने अनुभव साझा करने वाला हूं। तो सबसे पहली बात बता दूं, ये तीन बार मैंने जो सीटेट का एग्ज़ाम पास किया है बिना किसी की कोचिंग के, बिना किसी के नोट्स के, कुछ भी नहीं लिया, किसी ना ही किसी किताब के। तो कोई किताब भी ऐसी नहीं ली है जिससे हमको सीटेट का पूरा सिलेबस कंप्लीट करना पड़े। ये जो सिलेबस वगैरह आता है ये सिर्फ उन बच्चों के लिए आता है जो इसमें अनाड़ी हैं, जिन्होंने बीएड बीटीसी नकल से की है, जिन्होंने बीएड और बीटीसी में जो नंबर पास अपने करे हैं, जुगाड़ से लाए हैं, सिर्फ उनके लिए ये ज़रूरी है। और जिन्होंने अपनी मेहनत से एग्ज़ाम दिया है, बिना नकल के एग्ज़ाम देने गए हैं, उनके लिए सीटेट एक खेल ही खेल है। सबसे पहले अपना ये जो 2019 में मैंने एग्ज़ाम दिया था, 2019 दिसंबर में, देख सकते हैं आप लोग। तो इस पर क्या है, जो पीआरटी में मेरे मार्क्स हैं आप देख रहे होंगे सतानवे नंबर हैं, और जूनियर में मार्क्स हैं वो कितने हैं, चौरानवे। नहीं ज़्यादा कह सकते हो ना ही कम कह सकते हो, क्योंकि हमें तो सिर्फ नब्बे चाहिए थे। ये सतानवे चौरानवे नंबर है उस टाइम के लिए, आज से पाँच साल पहले की बात है ये। तो तीस में से उन्नीस आए हैं सीडीपी में, तीस में से उन्नीस आए हैं मैथ में, पीआरटी के बता रहा हूँ मैं, तीस में से सत्रह आए हैं ईवीएस में, और तीस हिंदी में आए हैं सत्ताईस, और इंग्लिश में आए हैं तीस में से पंद्रह, तो इनको मिलाकर कितने हो गए हैं सतानवे। तो आप देख रहे होंगे सब में फिफ्टी परसेंट से थोड़े बहुत ज़्यादा ही हैं, ना बहुत अच्छा कह सकते हो ना बहुत ख़राब कह सकते हो। क्यों ख़राब क्यों नहीं कह सकते, इतने तो कम मार्क्स हैं सतानवे नंबर। ख़राब इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि चाहे आपके नब्बे हों चाहे आपके डेढ़ सौ हों, सीटेट के नंबर कितने भी ज़्यादा लाइए और नब्बे के ऊपर होने चाहिए, बस सारे इक्वल होते हैं। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है कि ज़्यादा नंबर आए कम नंबर आए, बस आपको अपने इस एग्ज़ाम पर सिर्फ नब्बे नंबर लाने पर ध्यान देना है। अब देखते हैं ये मेरा दूसरा रिजल्ट, ये मैंने दूसरी बार दिया था 2021 में, तो ये 2021 के दिसंबर में, ये भी दिसंबर 2021 है। तो देखिए इसमें डेढ़ सौ में से 108 है पीआरटी में, कोई मतलब नहीं चाहे ज़्यादा हो चाहे कम हो। और जूनियर में डेढ़ सौ में से सौ हैं, मैथ साइंस से था जूनियर मेरा। तो ये अभी मैं सिर्फ मार्क्स दिखा रहा हूँ, अभी पूरा अनुभव एक एक करके आपको बताऊंगा। तो ये हो गया 2021 का, आप देख सकते हो सारे मार्क्स। और ये है अभी का हाल ही का जुलाई 2024 का, जो पिछला अभी हुआ है सीटेट। ये मैंने इसलिए देख के दे, आ, देखा था कि क्या चेंज हो रहा है सीटेट में, बच्चे क्या फील करते हैं। आज के ज़माने में ये जितने भी टीचर पढ़ाने आ रहे हैं आपको, और आपने देखा होगा लाखों की भीड़ में इधर उधर भाग रहे हैं, दिखाते हैं कि लाखों बच्चे पढ़ रहे हैं। दिक्कत की बात तो ये है कि अगर वो लाखों बच्चे पढ़ने वाले वहीं के वहीं पास हो जाएं तो आज मुझे आपसे ये सब यहाँ पर साझा करने नहीं आना पड़ता। तो ये देखिए डेढ़ सौ में से एक सौ छः नंबर पीआरटी में, सिर्फ पीआरटी का पेपर दिया था, ज़्यादा टाइम नहीं था इसलिए जूनियर का पेपर नहीं दिया, तो उस वजह से ये दिया है। तो अब मैं आपको अपना अनुभव साझा करूंगा एक एक करके। जो मैंने 2019 दिसंबर में पेपर दिया था पहली बार सीटेट का, तभी मेरी डीएलएड ख़त्म हुई थी। अब आप देख सकते हैं कि डीएलएड किसी की ख़त्म हो रही है उसी टाइम मतलब दिसंबर में ही मैंने नवंबर के एंड में ही पेपर दिए थे डीएलएड के लास्ट सेमेस्टर के। जो 2019 का सीटेट का पेपर था उसके बारे में ना सिलेबस देखा था हमने, ना उसकी कोई किताब ली थी, कुछ भी नहीं लिया था। सिर्फ और सिर्फ हमने क्या किया था कि देखा कि हमारा पेपर है, कब था, दिसंबर में था, 8 दिसंबर को। तो ये जो 8 दिसंबर को एग्जाम था सीटेट का, सिर्फ वो उसकी डेट देखी थी। इसको देखकर सिर्फ और सिर्फ हमने क्या किया, सिर्फ उसके जो पीवाईक्यू पेपर थे वो देख लिए कि ये पेपर होता कैसा है। तो उनको पढ़ने के और चीज़ें पढ़ने का टाइम नहीं था। बाई चांस या कहिए गलती से या फिर किस्मत से सही चीज़ हाथ में आ गई, वो क्या थी, पीवाईक्यू सॉल्व पेपर पढ़े, जिसमें 2011 से लेकर 2018 तक और 2019 के जुलाई तक के पेपर थे। तो किस्मत से सही चीज़ हाथ में आ गई और वो भी सही समय पर। उन पेपरों को पढ़ने के बाद आराम से पीआरटी में सतानवे नंबर आ गए और बिना पढ़े जूनियर की कोई भी पीवाईक्यू नहीं पढ़े थे तो चौरानवे नंबर आ गए थे डेढ़ सौ में से। तो आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल एक अनाड़ी के या फिर जिसको सीटेट के बारे में कुछ नहीं पता है उसके मार्क्स थे। क्यों थे, उसका एक मेन रीज़न है कि एक तो सही चीज़ क्या थी हमारे हाथ में आ गई, सॉल्व पेपर, जो भी पिछले साल पेपर हो चुके थे सीटेट के, वो चीज़ हाथ में आ गई, वो वाली किताब आ गई या कुछ भी कह लीजिए आप वो। और दूसरी चीज़ जो हमने डीएलएड के एग्ज़ाम दिए थे उसी टाइम, यानी कि बिना आ, किसी नकल के अगर आप कोई बच्चा डीएलएड के एग्ज़ाम देगा तो वो पीआरटी में, बिना नकल के कोई बीएड के एग्ज़ाम देगा वो जूनियर में काफ़ी अच्छे मार्क्स ला सकता है। अब बात करेंगे हम 2019 दिसंबर के एक्सपीरियंस के बाद 2021 दिसंबर जनवरी वाला, तो उसमें क्या हुआ था मैं आपको वो बताऊं। जो 2021 में दिसंबर में मैंने एग्ज़ाम दिया था उस टाइम ये होने लगे थे ऑनलाइन। 2019 वाला कैसा था, ऑफलाइन। ऑनलाइन वाले में क्या था, एक महीने तक सीटेट के पेपर ही पेपर लाइन से हर दिन अलग पेपर आता था। तब तो किसी और एग्जाम की तैयारी कर रहे थे जिसको सुपर टेट बोलते हैं, चाहे वो दिल्ली का हो, चाहे वो बिहार का हो, चाहे वो राजस्थान का हो, इन सब की पढ़ाई कर रहा था मैं उस टाइम। तो उस टाइम मैंने ये पेपर दिया, बिना इसके एक भी पीवाईक्यू भी नहीं पढ़े थे 2021 दिसंबर में, और जो पढ़ाई चल रही थी वो सुपर टेट की चल रही थी। तो तब सी टेट का पेपर दिया तो 108 नंबर आए 150 में से, यानी कि हम टच में थे पढ़ाई के। अब जब टीचिंग करने लगे तब देखा कि अब ये जो सी टेट के हो रहे हैं थोड़ा बहुत चेंज बता रहे थे बच्चे, पीवाई की देख कर लगता तो नहीं था, फिर भी उस माहौल को जानने के लिए एग्जाम दिया, तो वो दिया 2024 का जुलाई वाला।
इसमें क्या था, ना तो कोई पीवाईक्यू पढ़ा, ना ही कोई सुपर टेट की तैयारी चल रही है, ना कुछ चल रहा है, आराम से सब कुछ अच्छे से चल रहा था। लेकिन सीटेट का एग्जाम देने चले गए बिना कुछ देखे, बिना कुछ पढ़े, और उसमें आते कितने हैं, 106 नंबर 150 में से। तो आप सब समझ सकते हो, इन सबको देखकर सिर्फ एक ही चीज़ समझ में आती है कि सीटेट के लिए पढ़ना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। सीटेट के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है? सीटेट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको सीटेट के बारे में पता होना चाहिए कि इसका पेपर बन के कहाँ से आता है। जिसको यही पता है कि सीटेट का पेपर कहाँ से बन के आ रहा है, उसको तो वो खुद बना ले पेपर, जब चाहे तब उसको सॉल्व करने बैठ जाए, 90 नंबर 100 नंबर आराम से ले आएगा, जैसे ये आ गए अपने आप। ऐसे हर बच्चे के आएंगे। और अगर किसी ने गलती से भी, मैं तो कह रहा हूँ कि थोड़ी मेहनत कर ली तो उसके 120 से कम ही नहीं आएंगे कभी भी सीटेट में नंबर। जब हम जैसों के जो बिल्कुल भी पढ़ाई से टच में नहीं है, बिल्कुल हट रहा है वहाँ से, सीटेट को देखना नहीं चाह रहा, ना उसका एक भी पीवाईक्यू पढ़ पा रहा है, तो उसके इतने नंबर आ रहे हैं। तो आप इतने होनहार बच्चे हो, आप थोड़ी मेहनत करोगे तो आपके 120 से कितने ज़्यादा, 120 से ज़्यादा ही मार्क्स आएंगे हमेशा और हर बार, चाहे आप कितना भी उसमें लापरवाही बरतें तब भी। और क्या करना सबसे ज़रूरी है इसके लिए, सबसे ज़रूरी मैं बता रहा हूँ, सॉल्व पेपर पढ़ना है। सिर्फ पढ़ने से कुछ नहीं होगा, जो आप सॉल्व पेपर डेली एक सॉल्व करेंगे तभी आपका कुछ होगा। ये करना सबसे ज़रूरी है। जब आप डेली एक पेपर सॉल्व करेंगे सीटेट का, बिल्कुल ये सोचकर जैसे कि आप एग्जाम दे रहे हैं आज ही, तभी कुछ होगा। जो 2019 दिसंबर में मैंने दिया था, उसमें मैंने कुछ ऐसा ही किया था। अब ये समझिए, इतने कम समय में अगर कोई पास कर पा रहा है सीटेट का पेपर, उसको बार बार पढ़ रहा है, बार बार देख रहा है कि इसका क्या आंसर है, उसका क्या आंसर है, तभी तो वो पास हो पाएगा। बिल्कुल नए बच्चे के लिए थोड़ा कठिन होता है, लेकिन उसको कुछ पता नहीं है क्या नहीं है, तब भी पास हो जाना ये काफ़ी अच्छी बात है। और उस अच्छी बात के पीछे एक ही कारण है, वो है ये सॉल्व पेपर। अगर आपके हाथ में सही दिशा, सही डायरेक्शन और सही चीज़ होगी तो आप कोई भी मंजिल हो आसानी से पा सकते हैं। इस तरह से आप सब सीटेट को काफ़ी आसानी से पास कर सकते हो। 15 दिसंबर 2024 को आपका एग्जाम है। इसके बारे में और भी बहुत सारी डिटेल है वो मैं बताऊंगा, लेकिन इतना ज़रूर ध्यान रखना, किसी के भी बहकावे में ना आए, ना ये सोचें सीटेट बहुत कठिन है, ना ये सोचें कि सीटेट बहुत ही सरल है। जैसा कि बताया है, ये भी पढ़ने के लिए थोड़ा बहुत आपको थोड़ा फोकस करना पड़ेगा। अगर आप ऐसे ही बिना पढ़े करने लग गए शुरू में ही तो ये गलत होगा। ये सब मैंने बहुत पढ़े थे तब जाकर कुछ समझ में आया था। ऐसे ही आप भी बहुत एक बार पढ़ लोगे, फिर आपकी सीटेट की जब आ, समझ एक बार आपके पकड़ में आ जाएगी क्या सीटेट कैसे होता है, कैसे उसके क्वेश्चन कैसे बन रहे हैं, वो सब आपके क्लियर हो जाएगा धीरे धीरे। तो आशा करता हूँ मेरा अनुभव आपके थोड़ा भी अगर काम में आता है तो आपका 100% Ctet clear होगा। तो आगे आपको जो भी हेल्प चाहिए आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.